Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. जैसे कि आज आप देख रहे हैं हमारे पास क्वेश्चन नंबर टेन है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टेन को हम डिस्कस करेंगे। इससे पहले अगर आपने लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन नहीं देखे तो सबसे पहले आप लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन देख लीजिए, उसके बाद अगर आप इनको देखेंगे तो आपको अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। चलिए हम डिस्कस करते हैं। कह रहा क्लोरीन का आणविक आरेख खींचिए। क्या खींचना है? आणविक आरेख, ठीक है, यानी कि draw molecular orbital diagram of chlorine. तो हमें क्या करना है भाई, क्लोरीन क्लोरीन मॉलिक्यूल का एमओटी बनाना है, ठीक है। मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी के अनुसार हमें क्या करना है, उसका आणविक आरेख खींचना है, ठीक। इसी के आधार पर हम इसका जो बॉन्ड ऑर्डर है वो भी निकाल लेंगे, ठीक है। चलिए, कह रहा क्लोरीन परमाणु का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास निम्न प्रकार है। यहाँ पर देखो परमाणु की बात की है, ठीक है, क्लोरीन परमाणु का। तो Cl की अगर हम बात करें तो उसका परमाणु क्रमांक कितना होता है, सत्रह। तो सत्रह का परमाणु क्रमांक, उसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कुछ इस तरह से हो जाएगा, ठीक है। सत्रह, वन एस टू और ये आपका टू एस टू और ये आपका हो जाएगा टू पी सिक्स, ये आपका हो जाएगा थ्री एस टू और ये आपका हो जाएगा थ्री पी फाइव, ठीक है। दो पाँच सात छः पंद्रह दो सत्रह, ये आपके हो गया इलेक्ट्रॉनिक विन्यास किसका, क्लोरीन का, ठीक है। One S two, two S two, two P six, three S two और थ्री पी कितना है, थ्री पी में कितने हैं, फाइव। तो थ्री पी एक्स में आपके दो होंगे, पी वाई में दो होंगे और एक जेड में होगा, ठीक है। ये आपका हो गया पी ऑर्बिटल, ठीक। इसको हम कहते हैं एक्स, ये होता है हमारा पी वाई और ये होता है पी जेड। तो एक दो तीन चार पाँच इलेक्ट्रॉन, ठीक है। जेड में आपका एक इलेक्ट्रॉन होगा, ठीक। वाई में आपके दो और एक्स में भी आपके कितने होंगे, दो इलेक्ट्रॉन होंगे, ठीक है। तो ये हो गया आपका क्लोरीन एक परमाणु का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, ठीक। अब कह रहा है क्लोरीन के दो परमाणु मिलकर क्लोरीन अणु बनाते हैं। क्या बनाते हैं, क्लोरीन के क्लोरीन का अणु बनाते हैं। कितने परमाणु मिलकर, दो परमाणु, ठीक है। एक क्लोरीन और ये दो आपस में मिलकर क्या बनाते हैं, एक क्लोरीन का अणु बना लेते हैं, जिसे हम सी एल टू कहते हैं, ठीक है। कह रहा अतः क्लोरीन अणु में चौदह, चौदह नहीं होते हैं, कितने होते हैं आपके, सत्रह, सत्रह कितने हो गए, चौंतीस इलेक्ट्रॉन होते हैं, ठीक है। कितने होंगे आपके यहाँ पर, चौंतीस इलेक्ट्रॉन, ठीक। ये आपको ध्यान रखना है, चौंतीस इलेक्ट्रॉन होंगे। कह रहा है क्लोरीन का आणविक कक्षक इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, ये हो गया आपका विन्यास, आणविक कक्षक विन्यास निम्न प्रकार से होगा। जब आप आ, मतलब क्लोरीन का आणविक कक्ष, आणविक कक्षक इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखोगे तो आपको कुछ इस तरह से प्राप्त होगा, ठीक है। ये आणविक कक्षक विन्यास क्या होता है, जब हम इनका आणविक आरेख बनाते हैं तब हमें जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास मिलता है उसे हम कहते हैं आणविक कक्षक विन्यास। जैसे सी एल टू कितने इलेक्ट्रॉन है यहाँ पर, चौंतीस इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, थर्टी फोर इलेक्ट्रॉन। ये जो के के लिखा है, के मतलब एक होता है आपका सिग्मा वन एस टू और एक होता है सिग्मा स्टार वन एस टू, ठीक है। ये आप पहला कोष होता है जिसको हम के से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। तो के के एक के के लिए सिग्मा वन एस टू, दूसरे के के लिए sigma one sigma star one S two हो जाएगा, ठीक। इसके बाद कहानी चलती है हमारी Sigma two s two, sigma star two s two, sigma two p z square, और ये आ जाएगा pi two p x square pi two p y square. उसके बाद आ जाएगा pi star two p x square pi star two p y square. उसके बाद आ जाएगा आपका sigma star two p z square, ठीक है, सिग्मा और सिग्मा स्टार। उसके बाद आ जाएगा three x three s square, three sigma three s square, sigma star three s square. फिर आ जाएगा sigma three p x square, फिर आ जाएगा, सॉरी यहाँ सिग्मा नहीं होगा, पाई होगा यहाँ, ठीक है, pi three p x square, pi three p y square, pi sigma three J p z square, ये हो गया। उसके बाद आ जाएगा pi star three p x square, pi star three p y square और sigma star two p three p z में जीरो इलेक्ट्रॉन आएगा आपका, ठीक है। तो ये आपका होगा, हो जाएगा क्या, आणविक कक्षक का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास आपको इस तरह से देखने को मिल जाएगा, ठीक है। अब हमें क्या करना है, कक्षक का विन्यास मिलेगा। अब अगर हम यहाँ से देखना चाहें कि बंधन कोटि यानी कि बॉन्ड ऑर्डर क्या होगा, क्लोरीन अणु का बंधन क्रम यानी कि बॉन्ड ऑर्डर किस तरह से होगा। तो बॉन्ड ऑर्डर निकालने के लिए आपने एक सिंपल सा फार्मूला पढ़ा था जिसे हम कहते हैं N B minus N A upon two. तो एन बी मतलब बॉन्डिंग के इलेक्ट्रॉन और एंटी बॉन्डिंग के इलेक्ट्रॉन। बॉन्डिंग के इलेक्ट्रॉन वो होते हैं जो एनर्जी लेवल से नीचे कक्षकों में भरे जाते हैं और एंटी बॉन्डिंग के इलेक्ट्रॉन वो होते हैं जो एनर्जी लेवल से ऊपर के कक्षकों में भरे जाते हैं, ठीक है। तो यानी कि बॉन्डिंग वाले इलेक्ट्रॉन जिन पे स्टार नहीं होगा, क्या नहीं होगा, स्टार नहीं होगा, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। जहाँ स्टार नहीं होगा वो कैसे होंगे हमारे बॉन्डिंग के इलेक्ट्रॉन। तो काउंट कर लो, इसको चाहे तो छोड़ दो, चाहे इसके दोनों के एक एक का बिना स्टार वाला होगा, दूसरे का स्टार वाला। एक में दो इलेक्ट्रॉन आपके बॉन्डिंग के होंगे, दो एंटी बॉन्डिंग के होते होंगे, चाहे तो इनको दोनों को छोड़ दो, ठीक है। यहाँ से काउंट कर लो, दो इलेक्ट्रॉन और दो चार और दो छः, दो आठ, आठ आठ और दो दस और दो बारह, दो चौदह और दो सोलह। तो सोलह हो गए जिन पे स्टार नहीं लगा है, हमने वो गिने जिन पे स्टार नहीं लगा है, तो कितने हो गए आपके सिक्सटीन इलेक्ट्रॉन हो गए, ठीक है। तो एन बी की अगर हम बात करें तो बी बराबर कितने आ गए आपके सिक्सटीन इलेक्ट्रॉन आ गए। अब हमें ए बराबर ज्ञात करना है, यानी कि एंटी बॉन्डिंग में कितने जिन पे स्टार लगा हुआ है, अब वो कैलकुलेट करना। दो इस पे स्टार लगा हुआ दो, और इसके बाद दो चार और दो छः और दो आठ, आठ और ये दो दस और दो ये बारह और दो ये चौदह। तो ये कितने आ जाएंगे ए वाले आपके चौदह इलेक्ट्रॉन आ जाएंगे। कब, जब हमने पहले सेल के इलेक्ट्रॉनों को छोड़ रखा है इनको। अगर आप चाहें तो इनको मिला सकते हैं, ठीक है। यानी कि सिग्मा वन एस टू और एक हो जाएगा आपका sigma star one s two. इनको दो दो को अगर चा, जोड़ना चाहो तो जोड़ लो, तो फिर क्या आ जाएगा आपका प्लस दो बराबर कितना आ जाएगा अट्ठारह इलेक्ट्रॉन, प्लस दो बराबर कितना आ जाएगा आपका सिक्सटीन इलेक्ट्रॉन। तो ये आपके आ जाएंगे बी में अट्ठारह और ए में आपके सोलह इलेक्ट्रॉन। तो यहाँ पर लगा दो N B minus N A B O bond order.
N B minus N A, जहाँ बी में आपके कितने इलेक्ट्रॉन है, अट्ठारह इलेक्ट्रॉन है, और ए में कितने हैं आपके, सोलह इलेक्ट्रॉन है, ठीक है। तो जब यहाँ पर घटाओगे तो कितने आ जाएंगे, दो बटे दो, तो बॉन्ड ऑर्डर कितना आ जाएगा, एक। यानी कि हम कह सकते हैं कि क्लोरीन क्लोरीन परमाणु के बीच में जो बॉन्ड है वो कितना है, एक बंध बंधा हुआ, एक बंध से दोनों आपस में जुड़े हुए हैं, ठीक है। तो इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, इसका बॉन्ड ऑर्डर निकाल सकते हैं, ठीक है। इसके बाद कह रहा है कि जो हमारा क्लोरीन परमाणु, क्लोरीन का अणुसूत्र है, क्लोरीन का अणुसूत्र क्या हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा C L single bond C L, ठीक है। इसे हम कहते हैं एकल बंध, एकल बंध, ठीक, जो कि क्लोरीन कार्बन क्लोरीन के दो परमाणु के बीच में बना हुआ है। इसमें एक भी अयुग्मित इलेक्ट्रॉन, ठीक है, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन आपका एक भी नहीं होगा, सब कैसे होंगे, सब पेयरिंग में होंगे, ठीक है। ये होते हैं पेयर्ड, और अनपेयर्ड यानी कि कहीं भी आपका एक इलेक्ट्रॉन किसी में पाया जाए, ठीक है, तो सभी एक भी अयुग्मित इलेक्ट्रॉन नहीं है, यानी कि सब कैसे पेयर्ड है, ये नहीं है, ठीक है। इसलिए कह रहा है इसका जो चुंबकीय व्यवहार होगा वो कैसा होगा, यह प्रतिचुंबकीय होगा, कैसा होगा, डायामैग्नेटिक होगा, ठीक है। इस बात को आपको ध्यान रखना है। जहां अयुग्मित इलेक्ट्रॉन वहां कैसा हो जाता है, अनुचुंबकीय, ठीक है। अयुग्मित इलेक्ट्रॉन आपको एक भी मिल जाए, अयुग्मित इलेक्ट्रॉन, ठीक है, तो वो कैसा हो जाएगा, अनुचुंबकीय हो जाता है। कैसा हो जाता है, अनुचुंबकीय। एक भी अगर आपको अयुग्मित इलेक्ट्रॉन मिल जाए तो कैसा होगा, अनुचुंबकीय होगा उसका चुंबकीय व्यवहार, ठीक है। और सभी अगर युग्मित हैं, सभी कैसे हैं, युग्मित, सभी पेयर्ड हैं, ठीक है, तो वो कैसा होगा आपका, प्रतिचुंबकीय। कैसा हो जाएगा, प्रतिचुंबकीय, यानी कि डायामैग्नेटिक। कैसा हो जाएगा, डायामैग्नेटिक। ये आपको ध्यान रखनी है दोनों बातें। अनुचुंबकीय अयुग्मित इलेक्ट्रॉन एक भी हो अनुचुंबकीय हो जाएगा, सभी इलेक्ट्रॉन युग्मित हो तो कैसा हो जाएगा, प्रतिचुंबकीय हो जाएगा। तो यहाँ पर कोई भी अयुग्मित इलेक्ट्रॉन नहीं है तो हम कह सकते हैं कैसा होगा आपका, प्रतिचुंबकीय होगा, ठीक है। अब कह रहा है क्लोरीन अणु का आणविक ऑर्बिटल आरेख निम्न प्रकार है। अब हमें यही यही हमसे पूछ रहा था, तो इसको हम कुछ इस तरह से पढ़ेंगे, ठीक है। आणविक आणविक ऑर्बिटल आरेख निम्न प्रकार इसका दे रखा है, ठीक। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, क्लोरीन के दो परमाणु ले लो, एक क्लोरीन का परमाणु और दूसरा क्लोरीन का परमाणु इधर आ गया। तो एक इस क्लोरीन के परमाणु के सबसे बाहरी कोश में हमने पढ़ा था कि इसके टू पी में कितने इलेक्ट्रॉन थे, पांच इलेक्ट्रॉन थे, ठीक है। कितने थे, पांच। सबसे पहले हम पी की बात कर रहे हैं, वन टू थ्री फोर और फाइव, जो कि यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है। ऐसे इस वाले क्लोरीन के टू पी में आपके, सॉरी थ्री पी में आपके कितने इलेक्ट्रॉन थे, फाइव इलेक्ट्रॉन। यहाँ टू पी नहीं है, थ्री पी है, ठीक। तो थ्री पी में कितने इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन थे आपके, पांच electron, one two one electron, two electron, three electron, four और फाइव इलेक्ट्रॉन, जो कि आपके यहाँ पर दे रखे हैं, ठीक है। थ्री पी और थ्री पी दोनों क्लोरीन के अलग अलग परमाणुओं के जो पी ऑर्बिटल हैं वो हमने अलग अलग कर लिए। अब यही पी ऑर्बिटल आपस में ओवरलैप करके अतिव्यापन करके जो ऑर्बिटल बनाएंगे उससे हम कहेंगे आणविक ऑर्बिटल। क्या कहेंगे, आणविक ऑर्बिटल। अब देखो ये दोनों आपस में कितने हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, जितने ऑर्बिटल, जितने परमाणु के ऑर्बिटल आपस में मिलते हैं उतने ही आणविक ऑर्बिटल बनते हैं, ये बात आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। तो यहाँ पर छः, तीन ऑर्बिटल इसके हैं, तीन इसके हैं, कितने हो गए छः, तो छः ही आणविक ऑर्बिटल बनेंगे, ठीक है। तो एक ऑर्बिटल ये ये आपका हो जाए, ये एनर्जी लेवल है, ठीक है। तो सबसे पहले इलेक्ट्रॉन कहाँ जाएगा, कम ऊर्जा वाले ऑर्बिटल में जाएगा, ठीक है। तो इसको कहते हैं पाई थ्री पी एक्स और ये हो जाएगा आपका पाई थ्री पी बाई, ये हो जाएगा आपका सिग्मा थ्री पी जेड। उसके बाद इसका ये जो है पाई थ्री पी एक्स, इसी का इससे अधिक ऊर्जा वाला क्या बनेगा, इसका एंटी बन जाएगा, क्या बन जाएगा, पाई स्टार बन जाएगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका pi star three p x और pi star three p y. उसके बाद ये आपको दिख रहा यहाँ पर स्टार नहीं होगा, ये केवल आपका सिग्मा थ्री पी जेड होगा, क्या होगा, सिग्मा थ्री पी जेड होगा। उसके बाद ये sigma star three p z हो जाएगा, ठीक है। तो अब देखो एक इलेक्ट्रॉन इसका यहाँ से आएगा और दूसरा इलेक्ट्रॉन इसका यहाँ आ जाएगा, यहाँ पर कितने हो जाएंगे, दो इलेक्ट्रॉन। अब इसका दूसरा इलेक्ट्रॉन और इसका दूसरा इलेक्ट्रॉन कहाँ पर आ जाएंगे, यहाँ पर आ जाएंगे। कितने हो गए, चार इलेक्ट्रॉन हो गए, दो इससे और दो इससे। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो इसका तीसरा इलेक्ट्रॉन और इसका तीसरा इलेक्ट्रॉन ये कहाँ पर आ जाएंगे, ये आ जाएंगे आपके सिग्मा थ्री पी जेड में। कहाँ आ जाएंगे, सिग्मा थ्री पी जेड में। तो ये आपके आ गए दो इलेक्ट्रॉन। अब इसका चौथा इलेक्ट्रॉन और इसका चौथा इलेक्ट्रॉन कहाँ पहुँच जाएगा, यहाँ अधिक ऊर्जा वाले कक्षक में। ये पांचवा पांचवा इलेक्ट्रॉन और इसका पांचवा इलेक्ट्रॉन कहाँ पहुँच जाएंगे, यहाँ पहुँच जाएंगे, ठीक है। जो कि क्या है, pi star two p y, ठीक है, pi star two p y. अब इसी को अगर हम अरेंज कर दें, pi pi three p x square, pi three p y square, उसके बाद क्या आ गया sigma three p z square, उसके बाद आ गया pi star three p x square, pi star three p y square, उसके बाद क्या आ गया, इसमें जीरो इलेक्ट्रॉन है, ठीक है। तो इसी को अगर हम अरेंज कर देते हैं, वही क्या वही क्या बन जाता है हमारा आणविक कक्षक विन्यास बन जाता है। क्या बन जाता है, आणविक कक्षक विन्यास बन जाता है, ठीक है। ये हो गई हमारे पी की बात, ठीक है, थ्री पी की। इसके बाद हम टू पी को इसी थ्री पी के बाद पहले क्या आएगा थ्री एस, तो उसको भी हम कुछ इसी तरह से भरेंगे, ठीक है। तो एक एक करके हम भरते हैं। ये क्या आ गया, क्लोरीन परमाणु का क्या है आपका थ्री एस, जिसमें दो इलेक्ट्रॉन होते हैं। ये भी आपका क्लोरीन परमाणु का क्या है थ्री एस, जिसमें कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं दो। तो यहाँ पर दो इलेक्ट्रॉन और यहाँ पर भी दो इलेक्ट्रॉन। अब ये क्या करेंगे, दो ही दो ही ऑर्बिटल बनाएंगे, ठीक है, आणविक ऑर्बिटल। तो ये क्या हो जाएगा, इसका हम इसको कहते हैं सिग्मा थ्री एस, ठीक है, जो एनर्जी लेवल से नीचे होता है उसको सिग्मा थ्री एस, और ये क्या हो जाएगा आपका सिग्मा स्टार थ्री एस, ठीक है, एनर्जी लेवल से ऊपर यानी कि एंटी बॉन्डिंग में पहुंच रहा है। तो एक इलेक्ट्रॉन इसका, एक इलेक्ट्रॉन इसका कहाँ आ जाएंगे, यहाँ पर आ जाएंगे। बचा हुआ एक इलेक्ट्रॉन इसका और एक, एक इसका इलेक्ट्रॉन बचा हुआ कहाँ पहुंच जाएंगे, ये एंटी बॉन्डिंग में पहुंच जाएंगे, ठीक है। इसी तरह से अगर हम बात करें तो अब क्या आ जाएगा आपका टू पी वाला आ जाएगा, क्या आ जाएगा टू पी। तो क्लोरीन के टू पी में कितने इलेक्ट्रॉन थे आपके, छः इलेक्ट्रॉन देखने को मिल रहे थे। यहाँ पर भी क्लोरीन के टू पी में आपको कितने इलेक्ट्रॉन मिल रहे थे, छः इलेक्ट्रॉन देखने को मिल रहे थे, ठीक है। अब देखो यहाँ पर कितने, पाँच, पाँच नहीं होंगे, कितने होंगे, छः इलेक्ट्रॉन कुछ इस तरह से आपको देखने को मिल जाएंगे पी वाले में, ठीक है। टू पी में सिक्स इलेक्ट्रॉन होते हैं। अब देखो यही क्या करेंगे, छः मिलकर।
इतने ही छः ही छः ही ऑर्बिटल बनाएंगे, ठीक है, आणविक ऑर्बिटल। इसका एक इलेक्ट्रॉन और इसका एक इलेक्ट्रॉन कहाँ पहुँच जाएगा आपका, यहाँ कुछ इस तरह से मिल जाएगा आपको, सिग्मा टू पी जेड। क्या हो जाएगा, सिग्मा टू पी जेड, दो दो इलेक्ट्रॉन भरे हैं तो स्क्वायर कर दो, सिग्मा टू पी जेड square. उसके बाद इसका इलेक्ट्रॉन और दूसरा इसका इलेक्ट्रॉन कहाँ पहुँच जाएगा, यहाँ पहुँच जाएगा आपका, ठीक है, इससे अधिक ऊर्जा वाले में। तो ये क्या बन जाएगा आपका, पाई टू पी एक्स। ये स्टार नहीं होगा, स्टार ऊपर होगा, यहाँ केवल पाई टू पी एक्स है, क्या है, पाई टू पी एक्स, ठीक। उसके बाद इसका इलेक्ट्रॉन और एक इसका इलेक्ट्रॉन कहाँ पहुँच जाएगा, पाई टू पी बाई में, कहाँ पहुँच जाएगा, पाई टू पी बाई। ये पाई टू पी बाई लिखा है, स्टार नहीं है, ठीक है, स्टार इस वाले से ऊपर जब जाते हैं तो स्टार बनता है, ठीक है, नीचे केवल आपका सिंपल रहता है। उसके बाद इसका इलेक्ट्रॉन तीसरा और इसका तीसरा इलेक्ट्रॉन, चौथा इलेक्ट्रॉन, चौथा इसका और चौथा इसका, ये कहाँ पहुँच जाएंगे आपके, यहाँ पहुँच जाएंगे, ठीक है, एंटी बॉन्डिंग में पहुँच जाएंगे। तो क्या हो जाएगा, pi star two p x square, और इसका पांचवा इलेक्ट्रॉन, इसका पांचवा इलेक्ट्रॉन कहाँ पहुँच जाएंगे आपके, यहाँ पहुँच जाएंगे, ठीक। तो ये क्या होगा, pi star two p by square, pi star two p by square, जितने इलेक्ट्रॉन हैं हम उतने ही लिख देते हैं, ठीक है, सब में दो दो इलेक्ट्रॉन तो सबका स्क्वायर हो जाएगा। इसका लास्ट वाला इलेक्ट्रॉन और इसका लास्ट वाला इलेक्ट्रॉन कहाँ पहुँच जाएगा आपका, यहाँ पहुँच जाएगा, ठीक। तो ये क्या हो जाएगा, सिग्मा, ये आपका हो जाएगा, ये सिग्मा टू पी जेड था तो ये हो जाएगा sigma star two p z square. क्या हो जाएगा, sigma star two p z square, ये इधर वाले का है, ठीक है। तो ये आपका हो जाएगा पी वाले का। इसके बाद हम बात करें तो हम देखेंगे कि टू एस मिलेगा, क्या मिलेगा, टू एस और वन एस। तो सबसे पहले हम टू एस की बात करते हैं। तो टू एस क्लोरीन का टू एस बराबर क्या होता है, टू एस स्क्वायर, और इधर भी क्लोरीन का क्या होता है, टू एस स्क्वायर, यानी कि दो दो इलेक्ट्रॉन होते हैं आपके एस ऑर्बिटल में। तो ये हो गया आपका एस और ये दूसरा ये हो गया, जिसमें कि आपको कितने इलेक्ट्रॉन दिखाई दे रहे हैं, दो दो इलेक्ट्रॉन यहाँ पर प्रेजेंट हैं, ठीक है, दोनों कोषों में। तो यहाँ पर दो दो कोष मिलकर आपस में दो ही कोष बनाएंगे, ठीक है, दो ही आणविक कक्षकों का निर्माण करेंगे। तो यहाँ पर देखो एक इलेक्ट्रॉन इसका और दूसरा इलेक्ट्रॉन इसका क्या बना लेगा, सिग्मा टू एस स्क्वायर, क्या, सिग्मा टू एस स्क्वायर। बचा हुआ इलेक्ट्रॉन इसका, दूसरा इलेक्ट्रॉन इसका कहाँ चला जाएगा, एंटी बॉन्डिंग में, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, sigma star two s two, क्या हो जाएगा, sigma star two s two. इसी तरह से आप वन एस वाले का बना लेंगे, ठीक है। क्लोरीन का क्या हो जाएगा, ये वन एस टू हो जाएगा, और ये क्लोरीन का क्या हो जाएगा आपका, वन एस टू हो जाएगा, जिसमें दो दो इलेक्ट्रॉन है जो सेम एस की तरह बन जाएंगे आपके, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, सिग्मा वन एस टू, ये हो जाएगा सिग्मा स्टार वन s two, ठीक, सेम जैसे हमने ऊपर देखा था एस वाले का। तो ये आपका कुछ इस तरह से बन जाएगा। अब हमें क्या करना है, अगर हम आणविक कक्षक का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखना चाहें तो किस तरह से लिखेंगे, ये जो लिखा हुआ है यहाँ से हम ऊपर तक चले जाएंगे जहाँ पर हमने सबसे लास्ट में भरा था, तो वहाँ तक जब आप पहुँच जाओगे थ्री पी जेड स्क्वायर तक, थ्री पी जेड उसमें लेकिन जी इलेक्ट्रॉन नहीं था, यहाँ से जब वहाँ तक पहुँच जाओगे एक अरेंज एक क्रम में लिखते हुए, तो वही आपका कहला क्या कहलाएगा, आणविक कक्षक विन्यास। क्या कहलाएगा, आणविक कक्षक इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कहलाता है, ठीक है, आणविक कक्षक इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास आपका कहलाता है, ठीक है। तो ये आपको क्या करना है, इसी तरह से अरेंज कर लेना। सबसे पहले आप इसको लिखेंगे, उसके बाद इसको लिखेंगे, उसके बाद इसको लिखेंगे, उसके बाद इसको लिखेंगे, उसके बाद इसको लिखेंगे, एंड then उसके बाद आपको ये लिखना होगा, उसके बाद ये, उसके बाद ये। अब ये जो है पाई, ठीक है, pi two p x square, pi two p y square, तो pi two p x square, ये दोनों क्या होंगे, लगभग इनकी एनर्जी कैसी होती है, बराबर होती है, ठीक है। Pi two p x x square और pi two p y square, इनकी एनर्जी कैसी होती है, लगभग बराबर होती है। तो हमको इनको बराबर वाले एक ही चिन्ह से मतलब डिनोट करना है, प्रदर्शित करना है, ठीक है, लगभग बराबर। ऐसी पाई स्टार वाला भी हमें इसी तरह से प्रदर्शित करना है, ठीक है। तो इस तरह से पाई स्टार वाले को हम पाई पाई वाले ऑर्बिटल को प्रदर्शित करेंगे। इसके बाद आपको ये लिखना है, उसके बाद आपको ये लिखना है, उसके बाद आपको फिर से ये लिखना है three p x square three p y square बराबर वाले करके, ठीक है, three p pi three p x square और ये हो जाएगा आपका बराबर pi three p y square, ठीक। उसके बाद ये एंटीबॉन्डिंग वाले लिख देंगे। उसके बाद आपके पास क्या आ जाएगा, उसके बाद आपके पास ये आ जाएगा, ये pi star three p x square pi star three p y square. और यहाँ पर ये क्रम जो प्राप्त होगा वो आपको क्या मिलेगा, वो आपको कुछ इस तरह से मिलेगा जो हमने यहाँ पर देखा था, ये ये आपको मिल जाएगा, ठीक है। जब आप इस तरह से लिखोगे तो ये आपको मिल जाएगा, जो कि आपका क्या है, आणविक कक्षक का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है, ठीक है। यही आपको प्राप्त होगा जब आप इस तरह से इनको क्रम से लिखोगे, ठीक। हमने इसका बॉन्ड ऑर्डर देख लिया, क्लोरीन क्लोरीन दोनों परमाणु के बीच में जो बॉन्ड ऑर्डर है वो कितना है, वन, यानी कि एक ही बंध द्वारा जो दोनों परमाणु आपस में जुड़े रहते हैं। तो यही हमसे सिर्फ ये ड्रॉ करवा रहा था जो हमने अभी बनाया है, ठीक है, ये आणविक आरेख, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, एटॉमिक ऑर्बिटल ऑफ क्लोरीन, और ये क्या है, एटॉमिक ऑर्बिटल ऑफ क्लोरीन, यानी कि दोनों इधर वाले जितने भी हमारे हैं वो भी क्लोरीन के एटॉमिक ऑर्बिटल हैं, इधर वाले जितने भी हैं वो भी हमारे क्या हैं, क्लोरीन के एटॉमिक ऑर्बिटल। जब ये एटॉमिक ऑर्बिटल आपस में अतिव्यापन करके जो नया ऑर्बिटल बनाते हैं वही क्या होता है, हमारा आणविक ऑर्बिटल होता है, ठीक है। कह रहा molecular orbital of chlorine molecule, chlorine परमाणु का जो है आणविक ऑर्बिटल बना हुआ है ये, ठीक है। Molecular orbital diagram of chlorine C L two molecule, chlorine का जो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल डायग्राम है, या हम कह सकते हैं कि आणविक कक्षक, आणविक कक्षक चित्र है या आरेख है, वो आपको कुछ इस तरह से प्राप्त होगा। जो हमसे पूछा गया था वो हमने पढ़ लिया, ठीक है। I hope कि आपको समझ में आया होगा। यदि आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, उसके बाद उसके बाद साथ में लगे बेल आइकन को दबा दें, जिससे कि सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो सके, ठीक है। और साथ ही बताना चाहूँगा कि अगर किसी भी वीडियो का, जितने हमने अब तक पढ़ लिए हैं या आज पढ़ा है, किसी का भी अगर आपको PDF फॉर्म चाहिए तो उसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इसका लिंक मिल जाएगा, जहां से आप क्या कर सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं और अपनी पढ़ाई अच्छे से कर सकते हैं, ठीक है। बने रहिए हमारे साथ, मिलते हैं अगले क्वेश्चन के साथ में। Thank you.